दोस्तों, जिन लोगों ने मरीन ड्राइव के ऊपर अपनी गाड़ी दौड़ाने का मज़ा उठाया है, अब वो अपनी गाड़ी गाय घाट तक लेकर जा सकेंगे। जी हाँ, जेपी गंगा पथ में गाय घाट तक 15 अगस्त से पहले वाहन फर्राटा भरेंगी। गाय घाट के समीप बचे हुए एक स्पैन पर सुपर स्ट्रक्चर तैयार हो चुका है। अब फिनिशिंग का काम अंतिम चरण में चल रहा है। जेपी गंगा पथ पर गाय घाट के पास चढ़ने के लिए बन रहे अप्रोच रोड में 300 वर्ग मीटर में जमीन की समस्या का निदान हो चुका है। पिछले दिनों सीएम के द्वारा जेपी गंगा पथ की विजिट करने के दौरान जमीन की समस्या का समाधान उनके स्तर से हो रहा है। चालू होने पर लोग उतरने वाले अप्रोच रोड से ही चढ़ने का काम भी करेंगे। जानकारों के अनुसार शनिवार को बचे हुए एक स्पैन पर स्लैब ढालने का काम पूरा हो चुका है। इस तरह गाय घाट के समीप बचे हुए एक स्पैन पर कंक्रीट का काम पूरा हो गया। जेपी गंगा पथ में गाय घाट तक चालू होने से दीघा से गाय घाट तक आने जाने वाले लोग 20 से 25 मिनट में दूरी तय कर लेंगे। वहीं एक वैकल्पिक रास्ता तैयार होने से गांधी मैदान से गाय घाट तक आने जाने में अब अशोक राजपथ में होने वाले जाम की समस्या से लोगों को राहत मिलने वाली है। जेपी गंगा पथ गाय घाट तक तैयार होने पर 12.5 किलोमीटर तक आने जाने की सुविधा मिल रही है। अभी दीघा से पीएमसीएच तक साढ़े सात किलोमीटर में ही आने जाने की सुविधा है। जानकारों के अनुसार जेपी गंगा पथ पर गाय घाट के समीप चढ़ने के लिए कनेक्टिविटी रोड तैयार हो रहा है। अप्रोच रोड के निर्माण में जुडिशियल अकादमी की जमीन आ रही थी, यह जमीन नहीं मिलने से कठिनाई हो रही है। वहीं अप्रोच रोड के निर्माण में 300 वर्ग मीटर हिस्से में जमीन की आवश्यकता है। सूत्रों ने बताया है कि जमीन के अधिग्रहण को लेकर सीएम स्तर से समाधान होना है। वहीं जेपी गंगा पथ से गाय घाट के समीप उतरने के लिए बन रहे अप्रोच रोड से ही फिलहाल लोग जेपी गंगा पथ पर चढ़ेंगे भी। चढ़ने के लिए बनने वाले अप्रोच रोड के निर्माण में जमीन की समस्या की वजह से यह निर्णय लिया गया है। उतरने वाले अप्रोच रोड में केवल अलकतरा का काम बाकी रह गया है। यह काम शीघ्र पूरा हो जाएगा। तो वहीं पीएमसीएच से गाय घाट तक एलिवेटेड रोड की पिचिंग का काम भी अंतिम चरण में है।